जय हिंद दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग। तो आज हम बात करने वाले हैं IPL के मैच नंबर 60 के बारे में। दोस्तों जो ये मैच है वो राजस्थान वर्सेस बेंगलोर के बीच में खेला जाएगा आज दोपहर साढ़े तीन बजे। कल दो मुकाबले खेले जाएंगे, मतलब आज के दिन दो मुकाबले खेले जाएंगे, एक साढ़े तीन बजे है और एक साढ़े सात बजे है। तो इस मुकाबले की मैं फुल डिटेल एनालिसिस इस कंप्लीट वीडियो में देने वाला हूँ, जिसके मदद से आप 100% विनिंग कर पाएंगे हेड टू हेड, एस एल और जी एल। दोस्तों तो ये तीनों ही फॉर्मेट जीतने के लिए आपको इस पूरे वीडियो को फॉलो करना पड़ेगा। इस वीडियो में आपको पहले पिच रिपोर्ट मिलेगी, पिच कैसा बिहेव करेगा, बॉलिंग फ्रेंडली रहेगा या बैटिंग फ्रेंडली रहेगा वो बताऊंगा। उसके साथ में टीम कंपेरिजन बताऊंगा कि कौन सी टीम इस मैच को जीत सकती है, किन के तरफ से आप ज़्यादा प्लेयर रख सकते हैं। और साथ में दोस्तों आपको प्लेयर एनालिसिस बताऊंगा कि कौन से प्लेयर इस मैच में चलेंगे, कौन विकेट लेंगे, कौन नहीं लेंगे, कौन रन्स बनाएंगे और कौन नहीं बनाएंगे, वो सारा कुछ डिटेल में बात करेंगे। साथ में आपको 5 रेफरेंस टीम भी दूंगा, जिसकी मदद से आप हेड टू हेड, एस एल और जी एल तीनों ही फॉर्मेट का टीम बना पाएंगे। तो पूरे पूरे वीडियो को देखेंगे तभी आप अच्छे से टीम बना पाएंगे और ईजिली मैं बोल रहा हूँ एकदम ईजिली जीत जाएंगे कल का मैच को, मतलब आज के मैच को। तो ज़रूर इस वीडियो को पूरा ही फॉलो करें। तो चलते हैं वन बाय वन आपको सारी बातें बताते हैं। उससे पहले अगर हमारे चैनल में आप नए होंगे और पहली बार हमारे चैनल को आप देख रहे होंगे तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, क्योंकि जो हमारा जो कॉन्टेंट होता है, जो हमारी टीम होती है और जो हमारा प्रेडिक्शन होता है वो 100% सटीक होता है। आप हर मैच में हर जितने भी फैंटेसी ऐप हो, मैच हैं और जितने भी फैंटेसी ऐप यूज़ करते होंगे आप, हर में आपको विनिंग होगी। तो ज़रूर हमें फॉलो करें, एक बार ट्राई करें। अगर आपको फ़ायदा होता है तो ज़रूर हमारे चैनल को फॉलो करें, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। तो चलते हैं पिच की बात करें तो दोस्तों ये जो पिच है, मतलब ये जो मैच है वो जयपुर में खेला जाएगा, जो कि होम ग्राउंड होगा राजस्थान रॉयल का। स्वामी मान सिंह स्टेडियम नाम रहेगा इस स्टेडियम का। हालांकि दोस्तों जो पिच है वो बैलेंस बिहेव करती है, इन सेंस बैलेंस बिहेव करती है, मतलब कि यहाँ पे बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही आपको देखने को मिलेगा। हालांकि दोनों ही टीमों में जो बैट्समैन हैं वो बहुत ही तगड़े तगड़े और बड़े बड़े नाम है। यशस्वी जायसवाल आपको दिखेंगे, साथ में आपको यहाँ पे बटलर दिखेंगे, उसके साथ में आपको संजू सैमसन दिखेंगे। फिर इधर से देखेंगे तो आपको यहाँ पे डुप्लेसिस दिखेंगे, साथ में आपको यहाँ पे विराट कोहली दिखेंगे, मैक्सवेल दिखेंगे, वो सारा कुछ आपको यहाँ पे बड़े-बड़े बैट्समैन भी दिखेंगे। तो यहाँ पे आपको इस मैच में बैलेंस पिच है, लेकिन बैट्समैन होने चाहिए और साथ में बॉलर भी होने चाहिए आपके टीम पे। जो स्पिनर को सपोर्ट है इस पिच पे वो 40% का है और पेसर्स को 60% का सपोर्ट है। तो इस सपोर्ट के हिसाब से अपनी टीम में आप बॉलर्स भी रखेंगे और आपको फ़ायदा होगा। पिच की मतलब वेदर की बात करें तो स्कैटर्ड क्लाउड होगी, लेकिन आपको यहाँ पे जो वेदर होगी वो बहुत ही हॉट वेदर होगा। 34 के आसपास आपको यहाँ पर टेम्परेचर देखने को मिलेगा, उससे ज़्यादा ही टेम्परेचर रहेगा। अब बात कर लेते हैं टीम कंपेरिजन की कि इस मैच को कौन जीतेगा।
बात करें राजस्थान रॉयल्स तो ये राज, राजस्थान रॉयल्स की बात बोल रहा हूँ, ये आरसीबी की बात करूँ तो रिसेंट के पाँच मुकाबले में दो मुकाबले विन किए और तीन मुकाबले लॉस किए हैं, वही हाल है राजस्थान का। ये भी रिसेंट के पाँच मुकाबले में दो मुकाबले ही जीते हैं और दो तीन मुकाबले लगातार लॉस किए हैं। और पिछले दो मुकाबले अपना बैंगलोर वो हार कर आ रहा है और पिछला मुकाबला राजस्थान जीत कर आ रहा है। तो इस मुकाबले में हालांकि दोनों के पड़ला फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है कि फिफ्टी फिफ्टी चांसेस है इस मैच को जीत सकती है, लेकिन प्लेऑफ में जगह बनाने के लिए राजस्थान मतलब आरसीबी को इस मैच को बहुत ही ज़रूरी जीतना और साथ में राजस्थान रॉयल्स को भी। हालांकि राजस्थान रॉयल्स इस मैच को नहीं जीतेगी फिर भी इनका काम हो जाएगा, लेकिन आरसीबी के जीतने की चांस बहुत ही ज़्यादा जीतना है अगर इनको प्लेऑफ क्वालिफाई करना है। तो दोस्तों इस मैच में मेरी जो प्रोडिक्शन है वो राजस्थान मतलब बैंगलोर की तरफ से रहेगी। मेरी फेवरेट टीम भी इस मैच में बैंगलोर रहेगी और बैंगलोर के तरफ से मैं अपना दाव खेल सकता हूँ और खेलूँगा भी। अब चलते हैं दोस्तों, आपको यहाँ पे प्लेयर एनालिसिस बताता हूँ कि कौन से प्लेयर इस मैच में चलेंगे, किनको आप अपने टीम में रख सकते हैं, किनको एसएल में रखें, किनको जीएल में रखें, वो सारा कुछ डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो आप पॉइंट्स देख रहे होंगे, पांच पॉइंट्स आप देख रहे होंगे, अलग-अलग पॉइंट्स। ये Dream11 के रिसेंट के पांच मुकाबले का पॉइंट है, जिससे आपको समझ में आएगा कि कौन से प्लेयर फॉर्म में है और किन को रखने से आपको इस मैच में फ़ायदा हो सकता है। तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे जो ग्लैन मैक्सवेल हैं वो हर मैच में चलते हैं। पिछले मैच में ये चले हैं और उससे पहले तीन मुकाबले में फ्लॉप रहे हैं, उससे पहले ये चले हैं। तो यहाँ पे आपको समझ में आया कि एक दो मुकाबले में ये नहीं चलते हैं, बाकी दूसरे मुकाबले में चल लेते हैं। तो इस मुकाबले में थोड़ा कम चांसेस है इनके चलने की, थोड़ा क्या बहुत ही कम चांसेस है। बॉलिंग और बैटिंग दोनों ही करते हैं, इसलिए इनका पड़ना थोड़ा सा भारी रहता है, टीमों में आपको रखने का जगह इनको रहता है। तो हमको एज अ सेफ प्लेयर इनको अपने तीनों फॉर्मेट में रख लेना है और कप्तान भी बना सकते हैं। इस मैच में कुछ पॉइंट्स तो ज़रूर देंगे। साथ में डुप्लेसिस की बात करें तो डुप्लेसिस भी बहुत ही तगड़े फॉर्म में है और अच्छे फॉर्म में हर मैच में ये रन्स बनाते हैं। मात्र एक मैच देख पा रहे होंगे जो 26 पॉइंट का है, उससे पहले हर मैचों में भी रन्स बनाए हैं। और पर्पल जो नहीं, जो ऑरेंज कैप होल्डर होते हैं वो यही है। तो डुप्लेसिस पे रिस्क ना लेते हुए इनको अपने टीम में रखेंगे। साथ में एसएल के लीगों में इनको कप्तान बनाएंगे। ग्रैंड लीग में आपको इनको सिर्फ एज यूजुअल अपनी टीम में शामिल कर लेना है। जैसे जायसवाल की बात करें तो इस मैच में इनको फ्लॉप होना तय है, इस मैच में ये ज़रूर फ्लॉप होंगे, लेकिन सेफ प्लेयर के तौर पर अपने टीम में शामिल कर सकते हैं और कप्तान और वाइस कप्तान बनाने का सोच रहे होंगे तो आप एसएल के लीगों में बनाएं, ग्रैंड लीग में आपको इनको बनाने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो ये यशस्वी जायसवाल मेरे तरफ से फ्लॉप है, लेकिन अगर बनाना चाहते हो तो आप एसएल के लीगों में ज़रूर बनाएँ, आपको फ़ायदा हो सकता है क्योंकि बहुत ही रेगुलर फॉर्म में, अच्छे फॉर्म में है और मात्र डुप्लेसिस से एक रन पीछे हैं पर जो ऑरेंज कैप होल्डर होते हैं उनके रेस में। जस यस, मतलब चहल की बात करें तो ये भी बहुत ही बढ़िया विकेट्स ले रहे हैं, हर मैच में इनको विकेट्स मिल रहा है, लेकिन इस मैच में इनको मात्र एक विकेट मिलेगा तो कप्तान तो ना ही बनाए, इनको एज ए सेफ प्लेयर अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। विराट कोहली उतने अच्छे फॉर्म में नहीं है जिनका इतने एक्सपेक्ट किया जाता है लोगों से, लेकिन इस मैच में ये रन्स बनाकर देंगे आपको, तो इनको आपको ज़रूर अपने टीम में शामिल करना है और कप्तान भी बना सकते हैं। संजू सैमसन की बात करें तो संजू सैमसन दोस्तों इस मैच में ये थोड़ा कम चलने की संभावना इनकी है, तो आप इनको अवॉइड भी कर सकते हैं या फिर एज अ रिस्की प्लेयर के तौर पर इनको कप्तान बनाकर ट्राई भी कर सकते हैं ग्रैंड के लीगों में।
जॉस बटलर की बात करें तो पिछले मैच में ये तुरंत जल्दी आउट हो गए थे, उससे पहले एक मैच में और जल्दी आउट हुए हैं। तो हालांकि फॉर्म में ये भी बहुत ही बेहतरीन फॉर्म में है, इस मैच में ये अच्छा फॉर्म दिखाएंगे और आपके लिए बेहतरीन ऑप्शन होते हैं इस मैच के लिए और आपको रन्स भी बनाकर देंगे। तो इनको अपने तीनों ही फॉर्मेट की टीमों में रखना है, साथ में कप्तान भी ट्राई कर लेना है। ट्रेंट बोल्ट आपको इस मैच में विकेट निकाल कर देंगे एक या दो, तो इनको जरूर अपने टीम में शामिल करना है। अश्विन को इस मैच में विकेट नहीं मिलेगा, यहाँ पे फॉर्म आप ही देख ही पा रहे होंगे कि उतने बढ़िया फॉर्म में नहीं है। हसरंगा की बात करें तो इस मैच में इनको भी फ्लॉप रहेंगे, ये भी फ्लॉप रहेंगे, इनको भी विकेट्स नहीं मिलेगा। सिराज की बात करें तो ये दो तीन मैचों से लगातार फ्लॉप चल रहे हैं, इस मैच में इनको एक या दो विकेट मिल सकता है, तो इन पर आप दाव खेल सकते हैं। हर्षल पटेल की बात करें तो इनको भी विकेट नहीं मिल रहा है, लेकिन इस मैच में इनको एक विकेट मिलेगा, तो इनको आप अवॉइड भी कर सकते हैं, ये भी इस मैच में भी उतने ही ज़्यादा कारगर साबित नहीं होंगे। जैज होडल हेजलवुड की बात करें तो ये अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन विकेट्स नहीं मिल रहा है, लेकिन इस मैच में ये दो विकेट निकालने की संभावना रखते हैं, तो इनको ट्राई कर सकते हैं। हेटमायर फ्लॉप रहेंगे, साथ में दिनेश कार्तिक कुछ रन्स बनाकर आपको दे सकते हैं और संदीप शर्मा की चलने की संभावना इस मैच में है, एक या दो विकेट निकाल कर दे सकते हैं। लोमरोर की बात करें तो इनको आप एज ए टीम में ट्राई कर सकते हैं, कुछ रन्स बनाकर दे सकते हैं अगर जल्दी विकेट गिरे। जॉस रूट की बात करें तो इस मैच में फ्लॉप रहेंगे ये भी, और विजय कुमार की बात करें तो एक विकेट निकाल कर दे सकते हैं। तो मैंने सारे प्लेयरों के बारे में बात कर लिया, इसी हिसाब से आपको टीम में रखना है, कौन प्लेयर बन रखना है आपको, कौन नहीं रखना है। मैंने सारा कुछ आपको डिस्कस कर दिया कि कौन विकेट्स लेंगे, कौन रन्स बनाएंगे, कौन कितने विकेट लेंगे और कौन कितने रन्स बनाएंगे, वो सारा कुछ डिस्कस किया है। अब चलता हूँ आपको पाँच कॉम्बिनेशन दिखाता हूँ जिससे आपको और भी ज़्यादा सटीक टीम लगाने में फ़ायदा हो सकता है। ये मेरी पहली टीम है जो कि हेड टू हेड का टीम है, जहाँ पे मैंने बताया था कि जो डुप्लेसिस है वो थोड़ा कम चल सकते हैं इस मैच में, लेकिन बटलर अच्छे खासे चलेंगे। तो आप यहाँ पे उल्टा भी कर सकते हैं कप्तान और वाइस कप्तान, या फिर सेम टीम से जा सकते हैं, क्योंकि ये हेड टू हेड का टीम है। जो आपके अपोनेंट है वो इसी पे दाव खेलने वाले हैं, मतलब डुप्लेसिस पे ही दाव खेलने वाले हैं, तो आपको भी रख लेना। अगर ये जल्दी आउट होते तो कोई भी दिक्कत नहीं है, अगर आप ये थोड़ा रन बना दिए तो आपको भी कोई दिक्कत नहीं है ना उसको दिक्कत है। तो एक दो प्लेयर जो मैंने रिस्की प्लेयर रखे हैं उससे आपका काम हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे हसरंगा है, साथ में यहाँ पे आपके बोल्ट दिख जा रहे होंगे, तो थोड़े एक दो प्लेयर को मैंने रख लिया है जो डिफरेंट होगा, जो आपको मैच ईजिली जिता देगा हेड टू हेड का। अब चलते हैं आपको वो जो मैंने पहला टीम दिखाया ना उसको एस एल के लीगों में भी लगा सकते हैं, दस तक के जितने भी लीग होते हैं वहाँ पे लगा सकते हैं। ये मेरी दूसरी टीम है जिसको भी आपको भी लगाना है, इस टीम को भी दस के लीगों में ही लगाना है। ये एस एल के लीग ये ही बनी हुई है, मैंने जसवाल को ही कप्तान बनाया है। मैंने जैसे ही बताया था आपको कि जसवाल इस मैच में फ्लॉप रहेंगे, तो मैंने एज ए रिस्की प्लेयर के तौर पे इनको कप्तान बनाकर एस एल के लीगों में ट्राई किया है। इस टीम में देख पा रहे होंगे मैंने अच्छे बॉलर्स भी रखे और अच्छे बैट्समैन भी रखे जो आपका काम कर कर देंगे। अब चलते हैं दोस्तों आपको रिस्की टीम्स दिखाते हैं जो कि ग्रैंड लीग में आपको ईजिली विन करवा सकते हैं। तो दोस्तों ये ग्रैंड लीग जीतने के लिए टीम है, जहाँ पे देख पा रहे हैं मैंने वाइस कप्तान संजू सैमसन और कप्तान देख पा रहे हैं ग्लैन मैक्सवेल को रखा है। इस टीम में अगर चेंजेस करना चाहते हो तो कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे आरसीबी की तरफ से ज़्यादा बॉलर्स रखे हैं, अगर आपको चेंजेस लग रहा है कर सकते हैं तो आप कर सकते हैं। एक आध बॉलर यहाँ पे आरआर की तरफ से डाल सकते हैं, जिससे आपको और भी आसानी, मतलब अच्छी अट्रैक्टिव टीम दिखेगी। लेकिन ये भी बहुत ही अट्रैक्टिव टीम है और थोड़ा रिस्की टीम तो आपको बनाना ही पड़ेगा अगर जीतना चाहते हैं। अब चलते हैं दोस्तों आपको यहाँ पे चौथी टीम दिखाएं जो आपको ग्रैंड लीग जिता सकती है। ये मेरी देख रहे हैं संदीप शर्मा को मैंने कप्तान और वाइस कप्तान देख पा रहे हैं, मैंने जॉश हेजलवुड को बनाया है। दोनों ही इस मैच में चलने वाले हैं, इसलिए मैंने इनको रखा है। चेंजेस आपके ऊपर है, कर सकते हैं या फिर बिल्कुल सेम टीम से जा सकते हैं। अब चलते हैं आखिरी टीम जो कि बहुत ही ज़्यादा रिस्की टीम है। यहाँ पे मैंने बताया था विजय सिंह, विजय कुमार जो हैं वो एक दो विकेट ले सकते हैं इस मैच में, और साथ में ट्रेंट बोल्ट भी एक दो विकेट ले सकते हैं। तो थोड़ा मैंने बॉलर पे फोकस करके इस टीम को रखा है। हालांकि इस टीम में मैंने थोड़े रिस्की प्लेयरों को रखा है, जैसे कि ए राउत को रखा है, जे रूट को रखा है। इस टीम में मैंने अश्विन को अवॉइड किया है, साथ में संदीप शर्मा को रखा है और इसमें हसरंगा को रखा है। तो थोड़ी सी रिस्की टीम तो है, आपको रिस्क लेना तभी इस मैच टीम को लगाएं, या फिर सेफ खेलना चाहते हो तो और भी मैंने सारे पांच कॉम्बिनेशन दिखाए हैं, पांचों कॉम्बिनेशन को आपको लगा लेना है। तो पांच कॉम्बिनेशन मैंने बताई है, पांचों कॉम्बिनेशनों को आपको लगाना है। इनकेस इन वीडियो में कोई भी गलती रह गई होगी या फिर कुछ पार्ट आपको समझ में नहीं आया होगा तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर जाकर कमेंट करें, आपको वहाँ पर जवाब मिल जाएगा। तो दोस्तों वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक share SUBSCRIBE जरूर करेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।